देश केवल राजनीतिक रूप से आज़ाद हुआ है, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से आज भी आज़ादी नहीं है। आज भी लोग उसी तरह जो आपने बताया है वो हकीकत है, उससे भी कहीं ज़्यादा हकीकत है। मैं तो तायीद करना चाहूँगा और आपका स्वागत करना चाहूँगा कि आपने इस बात को उठाया, वरना जो आज चौथा स्तंभ है हमारा मीडिया का, वो नहीं उठा पा रहा, वो बिक चुका है, वो सरकार की गुलामी में लगा हुआ है, सच्चाई नहीं दिखा पाता। ये तो आप निडर हैं, आपने जो, जो आपने अपनी पत्रकारिता के माध्यम से, आपने इस चैनल के माध्यम से जो सच्चाई दिखाने की कोशिश कर रहे हैं वो बिल्कुल हकीकत है। आज भी देश में इससे कहीं बढ़कर अत्याचार हो रहा है। मूछें रखना ये हमारा नैतिक वो है, इसमें तो कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन मनुवादी व्यवस्था के द्वारा वो उनका हनन माना जाता है। वो चाहते हैं कि हम उनके गुलाम बने रहें, हम शिक्षा पाकर के आगे ना बढ़ें। हम शिक्षा पाकर आगे बढ़ रहे हैं, हम बाबा साहब अंबेडकर के सपनों के द्वारा आगे शिक्षा प्राप्त करके आगे बढ़ रहे हैं, उनको ये अखरता है। उन्हें हमारा अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी सड़कों पर चलना, अच्छी गाड़ियों में चलना उन्हें अखरता है। इसलिए वो हमारे समाज पर अत्याचार करके, हमारे समाज का मनोबल डाउन करके उन्हें नीचे लाना चाहते हैं। आरक्षण एक सहारा है, आरक्षण भीख नहीं है, आरक्षण हमारा अधिकार है। आरक्षण हमें बाबा साहब अंबेडकर जी ने 1932 में अंग्रेजों से लड़ करके हमारा वो पास कराया था। हमें हमारा जो ये आरक्षण है ये शासन प्रशासन में भागीदारी का अधिकार है, ना कि भीख। ये हमारा अधिकार है। हमारे जो बाबा साहब अंबेडकर ने और मान्यवर कांशीराम साहब जी ने भी कहा था कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। क्योंकि ये देश लोकतंत्र देश है, लोकतांत्रिक देश है, गणराज्य है, तो जहाँ जिसकी संख्या है, संख्या के आधार पर सरकार बनती है, लेकिन यहाँ सरकार बनती नहीं है, सरकार बनाई जाती है। ईवीएम के द्वारा कहीं लूट की जाती है, कहीं बैलेट के द्वारा पहले ली जाती थी, अब ईवीएम को सेट करके लूट की जाती है। तो जो लोग संख्या बल को, लोकतंत्र को लूट करके सरकार बनाते हैं, वो लोग इसी तरह अत्याचार करते रहेंगे जब तक हम संगठित नहीं होंगे। शिक्षा हमने प्राप्त कर ली है, लेकिन हम अलग-अलग दलों में विभाजित हैं, अपने अपने लोगों के अपने अपने हित के लिए अपने समाज को कुर्बानी दे रहे हैं, इसलिए हम बिखरे हुए हैं।
जिनको आप चुनकर भेजते हो कोटे के आधार पर, वो आपको कितना मदद कर रहे हैं अपराध खत्म करने में दलितों पे?
मैंने आपसे पहले भी कहा था, जो लोग अपने हित के लिए कर रहे हैं, जो उन्हें केवल अपने हित से मतलब है। वो बाबा साहब अंबेडकर के जो दिए गए अधिकारों से आगे तो बढ़ गए हैं, लेकिन वो उनका सही नेतृत्व नहीं कर रहे हैं, वो अपने समाज की बात नहीं रखते हैं, क्योंकि वो विभिन्न विभिन्न दलों में विभाजित हैं और वो उनकी विचारधारा से जुड़े हुए हैं जो उस दल से जाते हैं।
लेकिन एस सी एस टी आयोग भी है, ओबीसी आयोग भी है, जब अत्याचार होता है ये गरीब जातियों पे तो उनके लिए तो आयोग बने हुए हैं।
केवल कठपुतली हैं, कोई आयोग आयोग कुछ नहीं है, सरकार की कठपुतली है।
हाँ।
सरकार के यही नुमाइंदे जो गुलाम होते हैं उन्हीं को वो सुविधा दी जाती है।
जो अत्याचार हो रहा है दलितों पर, बहन बेटियों के साथ बलात्कार हो जाते हैं। राजस्थान में फिर से एक घटना सामने आ गई है, धौलपुर एक डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान में, वहाँ गैंग रेप कर दिया गया दलित महिला के साथ में, उसके हस्बैंड के सामने, बच्चों के सामने। आखिर इन लोगों को इतनी शक्ति मिल कैसे जाती है जो ऐसे अत्याचार कर देते हैं खुलेआम?
शक्ति मिलती है किसी शक्ति शक्ति हमेशा जब मिलती है जब लोग समाज बिखरा हुआ होता है। जब तक हम ताकत के द्वारा अपनी बात को नहीं रखेंगे तब तक ये अत्याचार होते रहेंगे, क्योंकि शासन, प्रशासन और जहाँ भी जाएंगे आप वहाँ उन्हीं की बहुमत है। थाने में भी उन्हीं के लोग बैठे हैं, अस्पताल में भी उन्हीं के लोग बैठे हैं, डीएम भी वही हैं, कलेक्टर भी वही हैं, एसएसपी वही हैं, वो सारे लोग हैं। तो वो व्यवस्था को बनाए रखना चाहते हैं। डीएम, एसएसपी, कलेक्टर वही करते हैं जो सीएम चाहता है।
तो ये जो अपराध इस तरह का हो रहा है, जान माल पे उनकी सम्मान से खेला जा रहा है, छुटकारा कैसे मिलेगा इन, इन जो इस अपराध से?
जब तक बाबा साहब अंबेडकर का संविधान वास्तव में लागू नहीं होगा तब तक कुछ नहीं मिलेगा और उसके लिए हमें संघर्ष करना पड़ेगा। हमें एकत्रित होकर के, जैसे हमने पहले 2007 में बहन मायावती जी की सरकार बनाई थी, उसी तरह से हमें पुनः अपने समाज को पूरे देश में इकट्ठा होकर के अपनी ताकत का एहसास कराना होगा, तभी हम मिल सकते हैं। और आज हम लोगों को प्रतिज्ञा लेनी चाहिए, क्योंकि आज ही के दिन 20 मार्च उन्नीस सौ सैंतीस को बाबा साहब अंबेडकर ने चवदार तालाब पर हमको पानी पीने का अधिकार दिलाया था और उस संघर्ष किया था। उस समय भी मनुवादियों ने बाबा साहब अंबेडकर के साथ हाथापाई की थी, उनके साथियों को मारा पीटा था, यहाँ तक कि बाबा साहब को भी चोट आई थी। तो ये अधिकार जो मिले हैं ये हमें वैसे ही नहीं मिले, गिफ्ट में नहीं मिले हैं। ये हमारे महापुरुष ने, बाबा साहब अंबेडकर ने हमारे लिए लड़ करके, अपना खून बहा करके, अपने औलाद को ख़त्म करके हमारे लिए ये कुर्बानी दे करके हमें आज जो स्तर है हम इस पर आए हैं।
नमस्कार, मैं ओमदेव। आज हमें नोएडा के सेक्टर 93 में पूरे देश में एक मामला चल रहा है जितेंद्र मेघवाल का। नोएडा हो, गाजियाबाद हो, दिल्ली हो, राजस्थान हो, हरियाणा हो, चारों तरफ ये खबरें फैली हुई हैं कि जो दलित समाज से आते थे जितेंद्र मेघवाल, मूछ उगाने की वजह से दबंगों ने, गुंडों ने उनकी हत्या कर दी घेर करके। आज हर आदमी ये कह रहा है कि क्या मूछें रखाना क्या अपराध है? क्या मूछें आना, बाल आना ये एक नेचुरल प्रक्रिया है। यदि इसको लेकर किसी की जान ले ली जाती है तो ये एक, एक नृशंस अपराध है। ये एक जाति जो है, एक मानव जाति है, उसके साथ भी एक बड़ा अपराध है। हमारे साथ हैं बलवीर सुमन जी, जो नोएडा का सेशन कोर्ट है वहाँ पर एडवोकेट हैं। इस बारे में हम उनसे कुछ बात करेंगे। अ, सुमन जी नमस्ते।
सर्वप्रथम मैं सभी लोगों को जय भीम, नमो बुद्धाय। पत्रकार बंधु, देश में संविधान लागू हुए लगभग बहत्तर वर्ष हो गए, लेकिन बाबा साहब का जो सपना था देश में समानता लाने का, बंधुता लाने का, वो अभी तक साकार नहीं हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म।
मुझे कहने में जरा भी निसंकोच मैं कहना चाहूँगा, क्योंकि इस देश में दो विचारधाराएं हैं। एक विचारधारा सन 1950 से शुरू होती है, जो अंबेडकर विचारधारा है। अंबेडकर विचारधारा समानता चाहती है, न्याय चाहती है, व्यवस्था में परिवर्तन चाहती है, समानता चाहती है, बंधुता चाहती है, विकास चाहती है, जिससे देश हमारा जो पहले सोने की चिड़िया था उसी तरह से दोबारा प्रगति करके विज्ञान के द्वारा हम आगे जाएं।
लेकिन वकील साहब, जो बाल नहीं उगा सकते, मूछ नहीं उगा सकते, कर्नाटक में 2020 में एक नाई पे इसलिए पचास हज़ार का जुर्माना कर दिया गया था क्योंकि उसने दलित व्यक्ति के बाल काट दिए थे। कहीं मूछ आने पे मार दिया जाता है, कहीं बाल काटने पर जो है जुर्माना कर दिया जाता है, कहीं घोड़ी पर नहीं चढ़ने दिया जाता है, कहीं जो है जो दलितों के जो अंतिम संस्कार नहीं किए जाते हैं, मध्य प्रदेश में खुले में शौच करने चला जाता है गरीब परिवार तो उसकी हत्या कर दी जाती है। आखिर दलित जाए तो कहाँ जाए फिर?
पत्रकार बंधु, मैं वही बात कहना चाहता हूँ। दूसरी व्यवस्था मनुवादी व्यवस्था है। मनुवादी व्यवस्था वर्ण व्यवस्था पर आधारित है। वर्ण व्यवस्था मनुवादी लोग चाहते हैं कि वो वर्ण व्यवस्था लागू रहे और आज भी वो लोग संविधान को नहीं मानते। वो
लेकिन देश तो आज़ाद है ना, सात दशक हो गए देश को आज़ाद हुए, अब तो सबको समानता का अधिकार मिला हुआ है। कुछ लोग कहते हैं कि यदि समाज शिक्षित हो जाएगा, लोग जो है आगे बढ़ेंगे तो जो जातिवाद की घटनाएं हैं ये कम हो जाएंगी। लेकिन बहन जी चार बार मुख्यमंत्री रही हैं उत्तर प्रदेश की, उनकी प्रतिमा तोड़ दी जाती है जातिवादी गुंडों के द्वारा। बाबा साहब की प्रतिमा तोड़ तोड़ दी जाती है, उन्होंने बत्तीस डिग्री ली थी, वो नौ भाषाओं का ज्ञान था। ये लोग पढ़े लिखे भी ऐसा काम कर रहे हैं तो फिर बचेगा कौन फिर?
देखिए, बाबा साहब के जीवित रहते हुए भी और बाबा साहब के मरने के बाद भी बाबा साहब अंबेडकर जी को वो सम्मान इस देश में प्राप्त नहीं हुआ जो वास्तव में मिलना चाहिए था। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर भारत रत्न ही नहीं, विश्व भूषण है। बाबा साहब अंबेडकर ने दुनिया के संविधानों को पढ़ करके इस देश को ऐसा संविधान दिया, यदि देश आज उनके सिद्धांतों पर चलता तो दुनिया में महाशक्ति होता, लेकिन वो भटक चुके हैं। बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था, संविधान कितना ही अच्छा क्यों ना हो, जब तक संविधान को लागू करने वालों की, लोगों की नीयत अच्छी नहीं होगी, नेतृत्व अच्छा नहीं होगा, संविधान कभी अच्छा नहीं हो सकता।
कुछ लोग कहते हैं कि अब जातिवाद खत्म हो गया है देश में, सबको समानता का अधिकार मिल गया है, तो आरक्षण भी खत्म कर देना चाहिए।
नहीं, दिक्कत यह है कि हम अभी भी आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं। जब तक हम शिक्षा पा करके अपने समाज को, जो शिक्षित लोग हैं, जब तक वो अपनी जिम्मेदारी ना समझेंगे और अपने समाज में मजबूती नहीं लाएंगे, तब तक ये चीज़ बढ़ती रहेगी।
लेकिन दलित राजनीति में काफ़ी बढ़ चढ़ कर आगे आ रहे हैं, फिर भी उनको अधिकार नहीं मिल रहे हैं पूरी तरह से, सामाजिक जो है उनको आज़ादी नहीं मिल पा रही है। खामियां कहाँ रह गई हैं अभी?
खामियां ये रह गई हैं कि जिस तरह से मान्यवर कांशीराम जी ने कहा था, पिचासी परसेंट, पिचासी पंद्रह का नारा दिया था, बहुजन हिता बहुजन सुखाय। मान्यवर बहन आदरणीय बहन मायावती जी उस मान्यवर कांसीराम साहब के सिद्धांत से भटक चुकी हैं। इसीलिए क्योंकि जब हम एक हाथ में फरसा और एक हाथ में जो संविधान लेकर के अगर चलेंगे तो हम कहीं के नहीं रहेंगे।
अच्छे कपड़े पहनने के लिए उनको मारा जाता है, लेकिन जो एक पशु है, घोड़ी है, घोड़ी से क्या नाता है अपर कास्ट के लोगों का, जो वो घोड़ी पर नहीं चढ़ने देते हैं दलितों को?
घोड़ी पर मैंने आपको पहले भी कहा था, मैं फिर कह रहा हूँ कि ये जो घोड़ी पर चढ़ने की जो व्यवस्था है वो मनुवादी व्यवस्था है। मनुवादी व्यवस्था आज भी लागू है देश में। आप जगह जगह जाइए, ब्राह्मणवादी लोग संविधान को नहीं मानते हैं, वो आज भी मनुवाद से ही चलते हैं। मनुवाद में ये क्लियर लिखा हुआ है कि शूद्रों को सवर्णों के बराबर चलने का, बैठने का, उठने का, कुर्सी पे बैठने का, कार में चलने का अधिकार नहीं है। इसलिए वो व्यवस्था को ख़त्म करके मनुवादी व्यवस्था पुनः लाना चाहते हैं ताकि रामराज्य ला सकें।
लेकिन लेकिन देश में संविधान लागू है, लोकतांत्रिक व्यवस्था है, मन, वो मनुवाद की बात कैसे कर सकते हैं आप?
पत्रकार बंधु, जो मनु मैं जो आपसे कहना चाह रहा हूँ, जो लोकतंत्र का जो रक्षक होता है वो सुप्रीम कोर्ट होता है।
संविधान नहीं देश में?
देश में संविधान की रक्षा करने के लिए सुप्रीम कोर्ट है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट भी इस समय, मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, दुनिया जानती है, सुप्रीम कोर्ट भी आजकल अपने उससे चल रहा है, वो भी जो एक तरह से गुलामी की जीवन जी रहा है, उसे भी स्वतंत्र अधिकार नहीं है।
अच्छा,
सरकार जब चाहती है अपने हिसाब से जो ऑर्डिनेंस पास करा लेती है, जैसे चाहती है तो उस तरह से करती है। आज भी मैं समझता हूँ कि संविधान की रक्षा करने में, लोक लोकतंत्र की रक्षा करने में हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है वो पीछे रह गया है।
वकील साहब, आप कानून के जानकार हैं, वकील भी हैं और संविधान की जानकारी रखते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि संविधान में, कानून में आईपीसी की जो धारा है उसमें एक अधिकार दिया है कि यदि आप पे कोई अत्याचार करता है, आपकी जान माल लेने की कोई कोशिश करता है, तो आप जो है उसके जो है अपना भी आप भी प्रतिकार कर सकते हैं, जान तक ले सकते हैं।
न्यायपालिका में भी बगैर पैसे के कहीं न्याय नहीं है। न्यायपालिका भी एक दुकान बन गई है, वहाँ गरीबों को न्याय नहीं मिलता, वहाँ भी लोग पैसे से न्याय खरीद लेते हैं और वहाँ पर भी गरीब और कमज़ोर लोगों के साथ अन्याय होता है। यहाँ तक कि S C S T act को केवल दिखावा मात्र रह गया है। लोग कहते हैं इतना दिन हो जाएगा, ये हो जाएगा, बाहर से बाहर सुप्रीम कोर्ट उन्हें, मतलब हाई कोर्ट से उन्हें राहत मिल जाती है, बाहर से बाहर बड़े से बड़े अपराध में सेम डे मिल जाता है वो। और यहाँ तक कि S C S T act में सी ओ जो होता है, क्षेत्राधिकारी, वो इन्वेस्टिगेशन करता है। मैं समझता हूँ निन्यानवे परसेंट केसों में सी ओ गिरफ्तारी नहीं करता है और उल्टा जो पीड़ित पक्ष होता है उन पर दबाव बना देता है और समझौते के लिए दबाव बना देता है।
समझौते का।
और यहाँ तक कि अगर समझौता नहीं करते हैं तो फिर वो उन पर भी क्रॉस केस लगा करके उल्टा उन्हें जेल भेज देता है।
कुछ लोग कहते हैं कि दलित एक्ट जो है, जो S C S T act होता है, जो एक धारा मिली हुई है गरीबों को, मतलब जो जिन पर अत्याचार होता है, प्रोटेक्शन, ये झूठे होते हैं मुकदमे, ये
जी, प्रोटेक्शन है। ऐसा कहना नहीं है। अगर सौ में से एक दो परसेंट हैं तो मैं ये कहता हूँ कि कानून को अपना काम करना चाहिए। कानून अगर कोई गलत मुकदमे दर्ज कराता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करो, लेकिन ऐसा नहीं है।
जांच करते हैं वो,
उसकी आड़ में नाइन्टी एट परसेंट लोगों का अप, मतलब गलत तरीके से मिसयूज किया जाता है। दो परसेंट के लोगों की वजह से अट्ठानवे परसेंट लोगों को बदनाम किया जाता है, जबकि अट्ठानवे परसेंट केस असली होते हैं। और वास्तविकता तो ये है, वो जो दो परसेंट होते हैं जिनकी आप कह रहे हैं कि ये गल, गलत केस दर्ज हो जाते हैं, वो भी दो परसेंट उन सवर्णों के ही द्वारा दर्ज कराए जाते हैं। वो उनके पिट्ठू होते हैं, वो सवर्ण अपनी दूसरे से बदला लेने के लिए राजनीति के तहत उनको बेचारों को बलि का मुर्गा बनाते हैं और उनसे ज़बरदस्ती मुकदमा दर्ज कर उनके परिवारों को बर्बाद कर देते हैं।
राजनीति करते हैं, राजनीति।